मुंबाई समंदर से घिरा सपनों का एक ऐसा शहर जिसकी चमक हर किसी को इसके किनारों तक खीच लाती है लेकिन क्या अपने सपने पूरे करते-करते इस शहर के लोग अपनी इंसानियत खोचुके हैं? अपने शहर में होती तो इस वक्त घर पर लोती नव बज़े तक अगर घर नहीं पहुची तो पापा मेरी हर सहीली को कॉल करके इंक्वाइरी कर ले थे चार महीने पहले पापा से जिक करके मुंबई आये थी अपने सपनों को साकार करने आफिस का दूसरा दिन था काम खतम होते होते रात के एक बच गए थे क्या बोरे बली चलेंगे मैं पहली बार बाहर थी एक नए शेहर में अंजान लोगों के बीच अचानक ख्याल आया मैंने अपना पर्स खोल के देखा तो पैसे कम थे तीन-तीन एटिम्स के चक्कर काटने के बाद रियलाइज हुआ कि कार्ट काम नहीं कर रहा अचानक मेरी नजर टाक्सी के मीटर पे गई भाया प्लीज यहीं रोक दीजे मैडम बोरी वाली को भी 20 मिनट है नए आप प्लीज यहीं रोक दीजे यह लीजे भीया पूरे दूसो हैं यह लीजे भीया पूरे दूसो हैं क्या हुआ भीया अब को यहीं उतरना है मेरी सैलिक अगर यहीं कहीं आसपास है तो मुझे यहीं उतरना है मैं चली जाओंगे आप लीजे ना आप जाहिए किसी तरह हिम्मद जुटा कर मैं वहां से अपने घर की और चल पड़ी लेकिन आगे जो होने वाला था उसके लिए मैं बिल्कुल तैयार नहीं थी मेरी रीदू मेरे घर से 20 मिनट की दूरी पर रहती है बाइक से पांच मिनट में पहुँ जाता हूं अगर चेकपोस्ट ना हो तो हेलो सर लाइसेंस चल अगर अगर शुपरे श्यामा आईला यहां वर अरह तेरा अन्दरा सोला नहीं सर पूर्य अठारा काओं अगर यह देखिना मेरी मुच्छे भी तो है यह यह ड़ा समझा के मेरेको चल लाइसेंस लिगाल अब जाओं फाइन बनना पड़ेगा फाइन हेलमेट के तरह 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 सब बाल खराब हो जाते ना हेलमेट घर पे अच्छा सर पे बहनने वाली चीज घर पे सर प्लीज जाने दो नहीं बाई के गल्फ्रेंड वेट कर रही है यह ताओडे जाओ दे तेला एलो सर ताओडे ड्रिंक और ड्रैविंग करने वालों को बिलकुल छोड़ना मत और इसको वारिनिंग दे के छोड़ बच्चा है रहे अरे बच्चा नहीं है साहाब अभी अभी मुझे अपनी नई मुझ दिखा रहा था बुलाना बच्चा है जाओ दे ये बच्चा हमेशा हेलमेट पहन के ही चलाने का हां तेरी सेप्टी के लिए हां चलो जाओ ठैंक यू सर यहां से गाड़ी पास नहीं होना ची यहां सर और मैं हस के वाँ से निकल गया क्या यडा बनाया सबको जाओ दे तू गाड़ी चेक सर मुझे ऐसे गूल्स तोड़ने में मज़ा आता था उस सेटेड़े वित्तु के घर पाटी करने मैं अपने घर से निकला बिना हेलमेट की हां हेलमेट का खयाल आया मुझे लेकिन मैं लेट हो रहा था सोचा पीछे होले रास्ते से निकलूंगा तो चेक पोस्ट नहीं मिलेगा लेकिन मेरी और गाहित्र की शादी को 14 साल हो गए थे हमारे कोई अलाद नहीं थी मगर पिछले साल हमारी प्राथना रंग लाई गाहित्री की प्रेगनेंसी जब आठमे महिने में थी अचानक एक रात उसके वाटर बैक में स्ट्रेस आगे हाला तो कापी ना सुपते बस थोड़ी देर और बीबी थोड़ी देर और मैं डॉक्टर सुनिया को फोन लगा रहा हूँ कुछ नहीं होगा तोब डूट वरी तेना भी अट्राइट रेजिस आउस्कावर जीए बसम पुचे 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 गईतरी एक्स्कूज मी एक्स्कूज मी अचो अचो ऑड़ी सब ठीक हो जाएगा खोल्ड़ न फोल्ड़ ज़िए जिस इस इस इए मेरा नाम हर्ष का पूर है, मुझे डॉक्टर सोनिया से मिलना है डॉक्टर सोनिया तो आट अप टाउन है कोई और रेजिदेंट डॉक्टर तो होगा, उसको बलाएए प्लीज हाँ मैं दिखता हूँ हाँ वो के मैडम, सर पंदरा मिनिट तो फिर भी जाएंगे, रेजिदेंट डॉक्टर को पहुँचने में जहां एक एक लम्हा मेरी बीवी और बच्चे की यकीमती था वहीं पे वो पंदरे मिनिट की देरी हमारे चौदे साल के इंतजार को बरबात करने जा रही थी और ये सादमा हमारे लिए बरदाश्ट के बाहर था पता नहीं कितनी देर से चल रही थी मन में बुरे-बुरे खयाल आ रहे थे एक जानी-पैचानी आवाज मेरी और तेजी से बढ़ ड़े थी लेकिन अचानक मैडम अब तो तो तुम वाबा अपिस क्यों आयो मैडम गवराईमत प्लीज आपके पास पैसे नहीं आना ये समझने में दोला से टाइम लगग तुमको गैसे पता चला कि मेरे पास पैसे नहीं है आधी रात को कोई योही तीन यटी मुचकर नहीं काटता मैं आप चलिए मेरे साथ मैं आपका आपके घर छोड़ देता मुझ पर भरुसा करो मैडम रात को मिलने वाला हर आदमी बुरा नहीं होता मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक अंजान टैक्सी वाला मेरी मदद करने के लिए मुझे ढूनता आएगा मुझे नहीं आपके अंजान वाला होश आने पर मैं हॉस्पिटल में था मेरे सामने थे मेरे मॉम डेड बचाने वाले का नाम पूझा तो सिर्फ एक नाम सामने आया पाटिल मैं तो अल्मोस्ट मर ही गया था लेकिन सुनाये कि मिश्टर पाटिल मुझे मरने ही नहीं देना चाते थे लेकिन सुनाये कि मुझे आया थे एक उपाटिल लेकिन सुनाये कि मुझे एक उपाटिल जब तक डॉक्टर नहीं आ जाता हम तुमारा साथ देगा ड्रेस चेंज कर दूँ मैं आपका पंद्र मिनिट में रेजिडेंट डॉक्टर आ गए मगर उससे पहले ही गाहितरी ने मेरे बेटे को जनम दे दिया था और उस वक्त उसके साथ थी सिर्फ और सिर्फ सिस्टर मैरी तो देखा आपने ऐसे ही कई लोगों की अच्छाईयों की वज़ा से मुंबई की स्पिरिट पर करार है पर ऐसे अंगिनत लोलाइट हीरोज को एसूस सलाम करता है करता है तो देखा निवर्सरी थी और आप हमारी भजे से हमारा वैड़िग अनिवर्सरी का खुशी अपका बाबा का जनम से बढ़ा कैसा हो सकता था आपके साथ एक सेलफी ले सकते है यज़ आपकोर्स हुआ हुआ है